तो शुरू करते हैं अपनी एक्सरसाइज 1.2 ठीक है और कक्षा जो है वो हमारी कौन सी है 6 है मैंने यहापे 7 डाल दिया तो कुश्चन जो है पहला हमारा की कह रहा है किसी स्कूल में चार दिन के लिए एक पुस्तक प्रदर्सनी आयोजित की गई पहले दूसरे तीसरे और अंतिन दिन खिड़की पर क्रमसा 1094, 1812, 2050 और 2751 टिकेट बेचे गए इन चार दिनों में बेचे गए टिकटो की कुल संख्या जो है वो हमें निकाल लिए अब आपको बता दें भाई जहां पे यह हमारा वर्ड लगा हो कुल तो उसका मतलब क्या होता है वहां पे हमें क्या करना है एड करना है क्या करना है ज नोने हम से कहिए तो अब हम यहां पर क्या करेंगे चलब कर एफने पहले डिन के बेचे गए टिकट यह तो पहले दिन कितने बेचे गए थे 104 greatly बात करते हैं दूसरे दिन की उस दिन हमारे कितने टिकेट बेचे बेचे गए 1812 बात करते हैं तीसरे दिन की तो उस दिन हमारे कितने टिकेट बेचे गए दो हजार पचास और चौथे दिन या अंतिम दिन ठीक है अंतिम दिन बेचे गए टिकेट वह हमारे कितने हैं दो हजार सास सो इक्यावन इन्हों ने कुल टिकेटों की बात की है तो हम यहां पर क्या करेंगे हम सब अब को जोड़ें तो हम यहाँ पे लिग देंगे अताहा कुल लुग Trump को डिचे ऑन हैको को अधिके यहाँ पर जगैसट से कि आवे नहीं है तो हम यहाँ उन्हें रहा है आपज देना ठीक है कितने होग जाएंगे हम सब छोड़ा कुछ नहीं मतलब 6 तो चैके में एक जोड़ा थो हमारा क्या आया साथ प्रशिप यह एसे ही हे हमारा कोई भी हासिल नहीं आया है नो में एक जोड़ा दर्ष पांस जोड़ा फंदरा फंदरा में पांस जोड़ा ओमरा surrounding 20 का हम क्या लिखेंगे 0 लिखेंगे और ये जो 2 है वो हमारा क्या हो जाएगा हासिल हो जाएगा हासिल को हम इस तरीके से लिखे दे रहे अब हम जोड़ते हैं ये हासिल जो है इसके उपर है 2 में 0 जोड़ा तो कितना है या तो तीं तीं में दो जोढ़ा तो हमारा हुआ पांच कितने टिकेट बेचे गये हैं वह भुचेन हमारे 7760 टिकेट टिकैगे इस सड़िकर से हमारा पहला आन्सर जो है वो ए यह गाए ठीका है फैला तक हमारा कॉस्जीन हमारा कप्रेट हो गया अब हमपना दूसरा कुश्यन तो यह रहा हमारा दूसरा कुश्यन दूसरा कुश्यन जो है वो हमसे कह रहा है सेखर एक प्रसिद क्रिकेट की लाड़ी है वह तेश्ट मैंचों में अब तक 6,980 रन बना चुका है वहाँ एक हजार रन पूरा करना चाहता है उसे कितने रनों की आवशक्ता होगी ठीके कितने रन पूरा करना चाहता है तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे ठीके रन पूरे करना चाहता कितने रन पूरे करना चाहता है तो वो हैं हमारे 10,000 ठीके और उसे कितना रन बना चुका है वो 6,980 रन बना चुका है तो हम यहाँ आपे लिख देंगे उसने रन बनाए ठीके तो उसनी कितने रन बनाए हैं तो वो बनाए है fix 3,980 ठीके उसे और कितने रनों के आप्शक्ता है यह बताना बाई इतने बनाना चाहता है उतने इतने रं जो है उसने बनाए है खल've हो इसके लिए क्या pig i have a left that you don't like aIM क्या करेंगे और सब्सक्राब हैं जो दस हजार है इसमें 6900450 twoibaare देंगे ठीक है देखते हैं हमारा क्या क्या यहां पर किजीरो है तो क्या करेंगे हासिलेंगे इसकेपास भी कुछ भी नहीं था इसने इस त्रह इसको थी तो यहां पर दस हो गया इसने वापस से इस को दे दिया अब किद्स की यहां नहीं थी क्योंकि यहां पर 0 इथा टिक है जीरो में से 0 गया कुछ नहीं बचा यहां पर हमारा इसने इसको हासिल दिया यह नहीं था तो यहां पर 10 रहा तो आपको यहां पर गटा कर दिखाते हमारा क्या था 10,000 था ठीक है इसमें से क्या गटाना था 6980 ठीक हमने गटाना था 0 मैं से 0 गया 0 यहां पर कुछ नहीं था थीके हमें गटाना है तो क्या करेंगे हम इससे हांसिल मौनपर नहीं था तो यहاं पर 10 अदुने सको एक दे दिया तो तो हमारा कितना बचेगा बचेगा-स थी तिन हजार-बीस यह उग स्बाद़ करते हैं तो यह रहा हमारा थीसरा कुशन तेसरा कुश्ण जो रहा है एक चुनाव में सफल प्रतियासी ने 5,778,500 मत प्राप कि जब कि जिए उसके निकत तो हम प्रатि धंदी ने 3,484,700 मत प्राप कि चुनाव को कितने मतों से जीता थिके यह हमें वताना है कितने मतों से जीता मतलब क्या करना ना है जो हमारा असफल हुआ है और जो हमारे सफल हुआ उन दोनों के बीच का मंतर निकाल देंगे तो हमारा आंसर जो है वह आजाएगा देखो क्या होता है आपको बता देते हैं यह हमारे क्या है कुल मत हैं ठीक है कुल मत में से कोई सफल होता है ठीक है तो कोई असफल होता है यह दो कंडिशन हमा किसने वोटों से जीता है तो हम सबसे पहले यहां पर क्या लिखेंगे कि हम यहां पर लिखते हैं कि कि सफल कि प्रत्यासी को को मिले वोट कि कितने मिले हैं 5,77,500 अब यहां पर लिखेंगे असफल कि प्रत्यासी को मिले वोट तो यह कितने मिले हैं वोट इसको यह मिले हैं 3,48,700 अब हम अंतर निकालेंगे कितने मोटों से जीता तो हम क्या करेंगे मतों का अंतर निकालेंगे तो हम यहां पर लिखेंगे अतहाँ कि मतों का अंतर ठीक है तो मतों का अंतर कैसे निकलेगा क्या करेंगे हम यहां पर यह लिखेंगे ठीक है पांच साथ और 500 गुटबड़ा देंगे इंको कैसे तीन और तालिस साथ सो और गटा देंगे जीरो बहुत। ढ्षयां सब्सक्रOffice शाओं से हम जीरो से जीरों से झीरों से जीरों से जीरों गया जीरों से फ। 24 5 तो मैं कितने भचे आफ वेचे हैं डिया तो मैं यहां नैंके छो जा जाए का निए साथ क्या जेंगाल? सफल प्रत्यासी ने चुनाफ कितने मतों से जीता है हम यह लिख देंगे अता सफल प्रत्यासी 2,288,800 वोटों से जीता ठीक है इस तरीके से अपने आंसर को हम लिख देंगे तो यह वाला कुश्चन जो है वह हमारा कंप्लीट हो गया अब हम करेंगे अपना नेक्स कुश्चन तो करते हैं अपना कुश्चन तो चौथा कुश्चन जो है वह हम से कह रहा है किर्टी बुक इस्टोर ने जून के प्रथम सप्ता हमें 22335891 मूल की पुस्थके बेची । इसी महा ऐख दूसर सफ्था में 4768 मूल की पुस्थके बेची दोनों सफ्था में कुल मिला कर कितनी बिक्री हुई किस सफथा में विक्री अधिक हुईistent हुई और कि्तनी अधिक हुई तो यह रहा हमारा कुश्चन ठीक है अब इस विक्री हुई है दोनों के मुल्यों को जोड़ना पड़ेगा तो हम मिया सबसे पहले लिखेंगे पहले सब तहां हुई बिक्री ठीक है तो वो कितने की विक्री हुई है वो ही है 2,85,891 ठीक है फिर हम यहाँ पे लिखेंगे दूसरे सब्तह वी विक्री तो दूसरे सब्तह हमारी विक्री कितनी हुई है वो ही है 4,768 रुपए की इतनी जो है वो हमारी विक्री हुई है तो हम यहाँ पे लिख देंगे अतह कुल विक्री कुल का मतलब क्या करेंगे हम यहाँ पे दोनों को जोड देंगे तो हम फिर से लिख लेते हैं 2,85,891 और 4,007,6,8 ठीक है का कर देंगे दोनों को जोड देंगे ठीक है आठ और एक जोड़ा तो हमारा हुआ नौ और छे और नौ जोड़ा तो हमारा कितना पंद्रा हुआ पंद्रा का क्या लिखेंगे पांच लिख देंगे एक जो है वो अभी भी हमारा हासिल है ठीक है तो साथ और आठ जोड़ा तो हमारा कितना हुआ पंद्रा ठीक है पंद्रा में एक जोड़ा तो हमारा कितना हुआ सोला सोला का हम लिखेंगे चैए एक अभी भी हमारा हासिल है पांच और जीरो जोड़ा तो हमारा पांच ही हुआ पांच में ये हासित जोड़ दिया तो हमारा छै हो गया तो हमारी कुल्ड विक्री हुई है 6,86,669 रुपए की विक्री हुई है पहला आंसर जो है वो आ गया है अभी इनों ने कहा किस सप्ता हमें विक्री अधिक हुई तो भाई हम देख रहे हैं यहां पे 4,00,00 है और यहां पे 2,00,00 है तो 4 जो है वो हमारा बड़ा होता है तो इसका मतलब हमारे किस सप्ता में विक् किस से 2,85,891 से अतहा दूता बिक्री अधिक हुई ठीक है अधिक हुई इसका मतलब यह हो गया हमारा अब इतना तो हमारा हो गया अब हम क्या करेंगे तीसरा कॉर्शन जो इनोंने पूछा है कितनी विक्री जो है वो अधिक हुई है जो है किस सप्ता में अधिक हुई हो कितनी अधिक हुई है तो क्या करेंगे हम घटा देंगे तो घटा हैंगे कैसे हम यहां पर लिखेंगे अधिक विक्री बराबर क्या करेंगे चार लाख सास सो अड़ सट में से दो लाख पचासी अजार आठ सो इक्यानवे जो है वो हम घटा देते हैं ठीक है यहां पर आपको दिखने रहा मैंने ध्यान नहीं दिया ठीक है तो यह जो है वो हम घटा देंगे देखते हैं घटाने पर हमारा क्या आएगा 8 में से 1 गया तो उमारा 7 बचेगा 6 में से 9 जाएगा नहीं तो हम क्या करेंगे 1 कि से हांसिल ले लें तो यहां पर 16 हो जाय का अचल करेंगे तो 16 मेंbell हमें क्खटाना है 9 फ़िए 7 यहारा सैट भचेगा ठीकर ठ Dalton नुकि अछयम मोझा नाव्र आज पसनी नाधा वर ने से लिया था इसके भाउता धुष मोझा ठीच तो इसके आज पास ने जुविच औरफ प्लम्हट पर भी कोषियं पांच हैामाज Gwegen चार पचाथन अपि यहा पास वर भातना इसने इससलिया था यहां पर तीन में से डो गया एक लाग 14 याजा बैक्षर हो गया कुछ इस तरिके से प्रतेक केवल एक बार प्रयोग करते हुए बनाई जा सकने वाली सबसे बड़ी और सबसे चोटी संख्या का अंतर हमें ग्याद करना है ठीक है यह रहा हमारा कुष्या नंबर 5 को करने से पहले हम आपको पता दें अगर आये जो मैं साथ के साथ आपको इस बुक में पढ़ाते जो चल रही हूं इस कॉपी में जो नोट करते चल नहीं जो हमारे नोट्स बनते जा रहे हैं ठीक है अगर आपको इनकी पेडियाफ चाहिए ठीक है इनसे आ हमारे handwritten notes भी वहां से देख सकते हो तो ठीक है तो हमारे app को download कर लेना और साथ में अगर आपको साइंस पढ़नी है तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा जो जो सिस्टेडी साइंस पर अपनी साइंस को पढ़ना पड़ेगा ठीक है तो जलिए question को हम करते हैं question है अंकों 6 2 7 4 और 3 में से प्रतेका केवल एक बार प्रयोग करना है मतलब यह जो अंक दीए गए हैं कौन से अंक दिए गए हैं 6 2 7 4 और 3 इनको हमें सिर्फ एक बार ही प्रयोग करना है और हमें सबसे बड़ी संख्या बनानी है तो हम यह आपे लिखेंगे इन अंकों से बनने वाली सबसे बड़ी संख्या कैसे बनेगी सबसे बड़े अंकों सबसे पहले लिखो उससे चोटे अंकों लिखो फिर उससे चोटे अंकों लिखो फिर उससे चोटे फिर उससे चोटे सबसे बड़े मतलब हम किसे फॉर्म में चलेंगे अब रोही क्रम में जब चलेंगे तो हमें सबसे बड़ी संख्या मिल जाएगी ठीक है जैसे कि सबसे बड़ी संख्या हमारी सबसे चोटी संख्या ठीक है तो सबसे चोटी संख्या हogy है, यह होगी इस ही चीज को लेट कर लिख दो या कह लो इस चीज को हम आरोही क्रम में कटाएंगे सबसे चोटी को पहले पर बढ़त tipping में हम जाएंगे दो तीन चार छह साथ यह हो गई हमारी सबसे छोटी संख्या अब इन्होंने क्या कहा है इनका अंतर ठीक है हम यहाँ पे अंतर निकाल देंगे इनका अंतर तो इनका अंतर हमारा कैसे निकलेगा कुछ नहीं करना है हमारा 7 6 4 3 2 में से 2 3 4 6 7 को हम घटा देंगे ठीक है हमारा अंतर जो है वो निकल के आजाएगा हमें आपको घटा कर दिखा देते हैं जैसे कि क्या था हमारा हम यहाँ पर देख लेते हैं 7 6 4 3 2 में से 2 3 4 और क्या था 2 3 4 6 7 को घटाएंगे दो में से साथ जाएका नहीं तो यहां से लेंगे तो 12 हो जाएका हैं पर 12 में से जब 7 जाएगा तो हमारा कितना बचेगा ठीक है तो हमारा बचेगा पांच ठीक है यहां पर चार हा अब यहां पर 27 बचा 10 में से चार में है ईंडर यहां कुछिंट यहां पर लिखना होगा पर हमें यहां पर वे स्वाल करना है तो यह बावन हजार-965 ठीक है तो यह जो आया है यह हमारा क्या हो जाएगा आन्जार हो जाएगा तृँक है इस तरह करेंसे हमारा नम्र फाई भी complete हुआ अब हम करते हैं अपना चटबावाला कोशन तो ये रहा हमारा चटबावाला कोश्चन तो चटबावाला कोश्चन है यह हमसे कह रहा है इग मसीन और सतन एक दिन इससे को नाती है जनवरी अच्छे में उस मसीन ने कितने पैच जो है वो बनाए है यह हम से पूरकहरा है तो क्लास को करते हैं एक तो त्व कुष्टन में हम से कितने पैच बनवाने को बोला है एक दिन से बाता है तो हम यह अपर लेक्षेश घ्री एक दिन में पेच बनाएज ठीक तो एक दिन में कितने पेच बनाता है वो मसीन बनाता है बनाता है अब जनवरी के बात कर रहे हैं जनवरी किसी भी साल की वो हमेशे लिकन ही होती ठीक है तो हम यहाँ पर लिखेंगे जन्वरी में कुल दिन तो हमारे कितने होते हैं 31 तो हम यहाँ पर लिख देंगे अतह जन्वरी 2006 में बनाए गए ठीक है गए कुल पेंच तो हमारे कुल पेंच कितने हो जाएंगे त्यान से देखना एक दिन में इतना बनाता है तो 31 दिन में कितने बनाएंगे तो कुछ नहीं एक दिन में इतने बनाते हैं तो 31 दिन में हम 31 से गुणा कर देंगे तो क्या हो जाएगा 2825 की हम गुणा कर देंगे किससे 31 से गुणा कर देंगे अब हम क्या करेंगे इसकी और इसकी आपस में गुणा कर देंगे तो यह गुणा जो है वह हम यहाँ पर कर लेते हैं क्या हम हमारे पास है 28 और 25 था 2825 था इसकी गुड़ा करना है 31 ठीक है तो हमने इस तरी के से देख लिया एक से बुड़ा करेंगे तो हमारा वापस से यहीं आ जाएगा क्योंकि एक से गुड़ा करने पर हमारा वहीं आता है अब तीन से करते हैं ती पच पंद्रा एक हमारा हासिल ती सथ ह Kopf गया सासा 14 एक फंद्रा एक हमारा नहीं है ओ गया two alcohol चे चे में एक हाशिल जो था वह। हमने जोड़ा और होगय साथ और हमेरा आठ तो हमारा क्या जा गया 87,575 तो हम यहाँ पर क्या लिख देंगे 87,575 ठीक है इस तरीके से हम यहाँ पर लिख देंगे तो कुल कितने पेच है बनाए गए तो वो बनाए गए है 87,575 यह हो जाएगा हमारा आंसर ठीक है तो आज की क्लास को हम यहीं पर सवाप्ट करते हैं उमीदे क्लास जो है आपको अच्छी लगे होगी तो भाई हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना वीडियो को लाइक करना आप नहीं बुलेंगे बागी के जो बचे हुए कोशन है वो कराएंगे अपनी नेक्ट क्लास में